Radio Khanchi 90.4 FM पर प्रसारित किए जाने वाले विषय वस्तु का सारा क्रेडिट प्रस्तुतकर्ता को दिया जाता है। हमारा मकसद है समाज में ज्ञान एवं सकारात्मकता को आगे बढ़ाना।
नमस्कार, Radio Khanchi 90.4 FM, हम सब का रेडियो। मैं मोहित कुमार लाल, सहायक प्राध्यापक, इतिहास विभाग, एसएस मेमोरियल कॉलेज, कांके रोड, रांची। आज आप छात्रों को रॉबर्ट क्लाइव और उसके दूसरे कार्यकाल में गवर्नर के रूप में किए गए उसके कार्यों का के विषय में बताऊंगा। यह विषय एमए सेमेस्टर फोर में मॉडर्न इंडिया स्पेशल पेपर के लिए उपयोगी है। इसके साथ साथ यह विषय आधुनिक भारत का एक महत्वपूर्ण अध्याय है। मैं यह बताऊंगा कि रॉबर्ट क्लाइव कैसे भारत आए और उन्होंने यहाँ राजनीतिक समाधान कैसे किया। इसके साथ साथ उन्होंने प्रशासनिक और सैनिक सुधार किए जो कहाँ तक प्रभावी हुए। इस संदर्भ में संदर्भ ग्रंथ सूची हेतु बी एल ग्रोवर की पुस्तक, जेसी झाबड़ा की पुस्तक, इसके अतिरिक्त विपिन चंद्रा का आधुनिक भारत, एल पी शर्मा का आधुनिक भारत आदि पुस्तकें देखी जा सकती है। यह एक रोचक विषय है। क्लाइव जो आरकाट का नायक था, जिसने प्लासी के युद्ध में ब्रिटिश विजय को सुनिश्चित किया। यह अलग बात है कि प्लासी की विजय वस्तुतः एक षड्यंत्र था, न कि एक युद्ध। किंतु उसने जो परिस्थितियां उत्पन्न की, उसके परिणाम स्वरूप मीर जाफर जो गवर्नर बना, जो बंगाल का नवाब बना, वह वस्तुतः क्लाइव के हाथों की कठपुतली था। 1760 ईस्वी में क्लाइव वापस लंदन चला गया, किंतु जब बक्सर की विजय में क्लाइव कंपनी ने अवध के वजीर शुजाउद्दौला और मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय तथा बंगाल के नवाब मीर कासिम को पराजित कर दिया, तब सारी व्यवस्था को संभालने के लिए डायरेक्टरों ने यह उचित समझा कि भारत में ब्रिटिश साम्राज्य के वास्तविक नींवकर्ता, अर्थात जिसने भारत में ब्रिटिश साम्राज्य की आधारशिला रखी थी, अर्थात रॉबर्ट क्लाइव को भारत भेजा जाए। रॉबर्ट क्लाइव जब दूसरे कार्यकाल हेतु भारत आए मई 1765 में, और वे लगभग दो साल तक फरवरी सत्रह सौ सड़सठ में रहे, तब इस बार क्लाइव का रुख बदला हुआ था। अब वह चाहता था कि अपनी उपलब्धियों को एक अस्थायी स्वरूप दिया जाए। वह भारत में अपने कार्यों को ऐसा बनाना चाहता था जिससे भविष्य में उसे ब्रिटिश साम्राज्य निर्माता याद रखें। जब वह भारत आया, तब उस समय तक न अवध से कोई संधि हुई थी और न ही शाह आलम से। इसके साथ साथ फरवरी 1765 में मीर कासिम के बाद पुनः बनाया गया नवाब मीर जाफ़र की मृत्यु हो चुकी थी। उसके स्थान पर उसके अल्पवयस्क पुत्र नजाब-उद्दौला को बंगाल का गवर्न नवाब बनाया गया था। किंतु अभी भी सारी व्यवस्था अस्त व्यस्त थी। अतः क्लाइव ने भारत पहुँचते ही राजनीतिक समाधान करने का निश्चय किया। उसने सर्वप्रथम अवध के नवाब मीर, अवध के नवाब शुजाउद्दौला, जिसे वजीर नवाब कहा जाता था, के साथ संधि की। संधि के अनुसार इलाहाबाद और काड़ा का जिला नवाब ने कंपनी को सौंप दिया। इसी तरह कंपनी ने अवध नवाब को वापस लौटा दिया। इसके अतिरिक्त 50 लाख रुपया युद्ध हर्जाना के रूप में वजीर ने कंपनी को देने का निश्चय किया। इसके अतिरिक्त बनारस और गाजीपुर का क्षेत्र राजा बलवंत सिंह के नियंत्रण में छोड़ दिया गया। राजा बलवंत सिंह ब्रिटिश संरक्षण में चला आया। चुनार का किला भी कंपनी को सौंप दिया गया। इस संधि के अतिरिक्त एक और संधि हुई, जिसमें कंपनी ने अवध को रक्षा का वचन दिया। इसके अनुसार जब भी अवध पर कोई बाहरी खतरा आएगा, तब कंपनी अपने सैनिकों के साथ उसे सहायता देगी और सेना का खर्चा अवध के नवाब को देना होगा। इस संधि के पश्चात कंपनी ने इलाहाबाद की संधि का दूसरा अध्याय खोला और शाह आलम द्वितीय के साथ संधि की। उसे 50 लाख रुपया नजराना के रूप में दिया गया। इसके अतिरिक्त इलाहाबाद और काड़ा का जिला भी उसे सौंप दिया गया। इसी के साथ साथ कंपनी को को शाह आलम मुगल बादशाह ने बिहार, बंगाल और उड़ीसा की दीवानी सौंप दी। इसके बदले कंपनी ने वार्षिक 26 लाख रुपया देना स्वीकार किया। इस संधि के अनुसार यह भी निश्चित हुआ कि तिरपन लाख रुपया कंपनी निजामत के खर्च के लिए बंगाल के नवाब को देगी। इस प्रकार मुगल बादशाह, बादशाहत के काल से जो प्रांतों में दो शक्तियाँ थीं, निजामत और दीवानी, तो दीवानी शक्ति कंपनी के पास चली आई। मुगल बादशाहों के काल में प्रांतों में दो अधिकारी होते थे, सूबेदार और दीवान। दोनों एक दूसरे पर नियंत्रण रखते थे। अब कंपनी भारत में दीवान बन गई।
वस्तुतः यह संधि मुगल बादशाह से इसलिए की गई क्योंकि अब भी मुगल बादशाह नाम मात्र का भारत का शासक था और कंपनी अपने अधिकारों को एक वैधानिक रूप देना चाहती थी। मुगल बादशाह वस्तुतः कंपनी के संरक्षण में था और कंपनी के नियंत्रण में था। यह संधि वस्तुतः एक ऐसी संधि थी जिसके द्वारा भारतीय शासकों और यूरोपीय शक्तियों को यह धोखा दिया गया कि कंपनी ने जो शक्तियाँ प्राप्त की हैं वह औपचारिक है। इसी तरह कंपनी ने, क्लाइव ने यह भी निश्चित किया कि वह बंगाल के नवाब जो अल्पवेशक था शेख संधि की और निजामत का सारा कार्य उप दीवा, उप निज़ाम को सौंप दिया गया। उप निज़ाम मोहम्मद रज़ा खां को बनाया गया। कंपनी से बिना पूछे नवाब उसे हटा नहीं सकता था। इस प्रकार निजामत की शक्ति भी अप्रत्यक्ष रूप से क्लाइव ने ले ली। अब क्लाइव ने बंगाल के प्रशासन को सुधारने का निश्चय किया। वह चाहता था कि बंगाल का प्रशासन न्यायोचित ढंग से चलाया जाए। वह बंगाल के प्रशासन की सारी खामियों और खूबियों से वस्तुतः परिचित था। उसने यह तय किया कि सैन्य प्रशासन को सुधारा जाए। उस समय बंगाल में सैनिकों को डबल भत्ता मिलता था, अर्थात मद्रास में कार्यरत सैनिकों से दुगना भत्ता बंगाल के सैनिकों को मिलता था। इस भत्ते को सैनिकों ने अपना वेतन मान लिया था। वस्तुतः यह काम, यह डबल भत्ता तब दिया जाता था जब बंगाल के सैनिक युद्ध में शामिल होते थे, किंतु मीर जाफ़र के काल में यह भत्ता अनिवार्य रूप से दिया जाने लगा और अब यह उनके वेतन का भाग बन गया था। अतः मीर जाफ़र ने इस भत, अतः क्लाइव ने इस भत्ते को तुरंत ही बंद करने का निश्चय किया। इससे कंपनी के सैनिकों में विद्रोह की स्थिति आ गई। इसे श्वेत क्रांति कहते हैं। इलाहाबाद, मुंगेर और पटना के सैनिकों ने, सैनिक अधिकारियों ने सामूहिक रूप से त्यागपत्र दे दिया। उन्हें लग रहा था कि क्लाइव झुक जाएगा, किंतु क्लाइव झुकने वाला व्यक्ति नहीं था। उसने कुछ अधिकारियों के त्यागपत्र स्वीकार कर लिए, शेष को गिरफ्तार कर लिया। इस कमी को पूरा करने के लिए उसने मद्रास से सैनिकों को बुलाया। अनेक सैनिक अधिकारी विवश होकर अपना त्यागपत्र वापस ले लिए और उन्होंने क्लाइव से क्षमा मांग ली। इस प्रकार इस श्वेत क्रांति को क्लाइव ने दबा दिया। अब सैनिकों को को जब वे छावनी में रहते थे तो आधा भत्ता, जब बंगाल, बिहार, उड़ीसा में कार्य करते थे तो पूरा भत्ता, और जब वे बिहार, बंगाल, उड़ीसा से बाहर सैन्य अभियानों में जाते थे तब दुगना भत्ता दिया जाने लगा। आधा भत्ता का भुगतान कंपनी करती थी, पूरे भत्ते का भुगतान बंगाल का नवाब और डबल भत्ता तब दिया जाता था जब वे दूसरे नवाबों के लिए सैन्य कार्रवाई में शामिल होते थे और यह भत्ता उन्हें उस राज्य के नवाब द्वारा दिया जाता था। क्लाइव सैनिकों की स्थिति में सुधार भी लाना चाहता था। उसने इस हेतु एक 25 लाख रुपया से क्लाइव कोष बनाया, जिसके द्वारा जो आय प्राप्त होती थी उससे सैन्य अधिकारियों को पेंशन देने की व्यवस्था की गई। यह उस काल में एक अत्यंत उल्लेखनीय कार्य था। इससे सेना में काफ़ी संतोष हुआ। इसी प्रकार क्लाइव ने असैनिक क्षेत्र में भी सुधार लाने का प्रयास किया। वह जानता था कि बंगाल के अधिकारी भ्रष्ट हैं, वे कंपनी के स्थान पर अपने व्यापार में लगे रहते थे, वे दस्तकों का दुरुपयोग करते थे, वे रिश्वत लेना और घूस लेना अपना अधिकार मानते थे। बंगाल की तीन क्रांतियों से उन्हें काफ़ी लाभ हुआ था। ये क्रांतियाँ थीं सत्रह सौ सत्तावन, साठ और तिरसठ। पैंसठ में भी जब मीर जाफर की मृत्यु हुई तो अल्पपेशक नवाब से उन्होंने व्यापक उपहार और रिश्वत ली थी। वस्तुतः कंपनी के अधिकारी और कर्मचारी अपने वेतन से अधिक व्यापार और रिश्वत से पैसा कमाते थे। इस तथ्य से क्लाइव भली भांति परिचित था, क्योंकि मीर जाफर से निजी उपहार लेने की परंपरा का उसी ने प्रारंभ किया था। अतः जब वह दूसरी बार गवर्नर बना तब उसने सर्वप्रथम यह निश्चय किया कि कोई भी कंपनी का अधिकारी या कर्मचारी किसी भी भारतीय व्यापारी या शासक से उपहार और रिश्वत नहीं लेगा। उसने यह भी घोषणा की कि असैनिक अधिकारियों का वेतन बढ़ाया जाएगा, जिसे कालांतर में कंपनी के संचालकों ने नहीं माना। उन्हें संतुष्ट करने के लिए उसने एक व्यापार निगम की स्थापना की। यह व्यापार निगम सत्रह सौ पैंसठ में बना था, जिसे तंबाकू, सुपारी और नमक के व्यापार का एक अधिकार दे दिया गया। इस व्यापार से जो लाभ होता था उसे कंपनी के अधिकारियों के बीच बांटा जाता था। गवर्नर को साढ़े सत्रह हजार पाउंड, कर्नल को सात हजार पाउंड और कैप्टन को दो हजार पाउंड वार्षिक दिया जाता था। इसी प्रकार सभी कर्मचारियों को कुछ न कुछ दिया जाता था। यह योजना उन्नीस सत्रह छियासठ के जनवरी माह में प्रारंभ हुई थी, किंतु कंपनी के संचालकों ने इसे भी स्वीकार नहीं किया और अंतोगत्वा सत्रह सौ अड़सठ में यह समाप्त हो गया। क्लाइव ने अधिकारियों के संतुष्ट करने के लिए और प्रशासन को व्यवस्थित करने के लिए यह देखा कि कलकत्ता में जो कर्मचारी काम कर रहे थे उसमें अधिकांश नए कर्मचारी थे, वे अनुभवहीन और भ्रष्ट थे। अतः उसने कुछ अधिकारियों को यहाँ से मद्रास भेजा और मद्रास से योग्य अधिकारियों को बंगाल बुलाया, जिससे प्रशासन में सुधार लाया जा सके। किंतु इन सभी प्रयासों के बावजूद क्लाइव के कार्यों से बंगाल का प्रशासन बहुत अधिक नहीं सुधर सका। भ्रष्टाचार कायम रहा और लोगों के मध्य व्यापार के प्रति जो आकर्षण था वह भी बना रहा, रिश्वतखोरी कायम रही। सैन्य सुधार भी बहुत अधिक सफल नहीं हुए। इसीलिए के एम पनिकर का कहना है कि सत्रह सौ पैंसठ से सत्रह सौ बहत्तर तक जो सरकार बंगाल में चल रही थी, इससे भ्रष्ट सरकार और कहीं नहीं थी। अठारह सौ अंठावन में जॉर्ज जॉर्ज कार्लो ने ब्रिटिश पार्लियामेंट में भी कहा था कि सत्रह सौ पैंसठ से सत्रह सौ चौरासी तक बंगाल में चलने वाली कंपनी की सरकार वस्तुतः सभ्य समाज की में सबसे भ्रष्ट सरकार थी। क्लाइव के सुधार सतही थे, वह देश के प्रशासन को सुधार नहीं सका। उसने जो भी प्रयास किए वो तत्कालिक दृष्टि से उठाए गए थे। वह एक दूरदर्शी व्यक्ति नहीं था, प्रशासनिक सुधार का उसे अनुभव भी नहीं था। उसने उत्पन्न समस्याओं को सुलझाने का प्रयास किया, किंतु इस दिशा में वह बहुत सफल नहीं रहा। किंतु इसके बावजूद यह मानना पड़ेगा कि दो साल के अपने दूसरे गवर्नर के कार्यकाल में क्लाइव का शासन अपने पहले कार्यकाल से कहीं अच्छा था। उसकी इच्छा थी कि बंगाल के प्रशासन को व्यवस्थित किया जाए, भ्रष्टाचार को समाप्त किया जाए, किंतु उसका जो राजनीतिक निर्णय था, अर्थात सत्रह सौ पैंसठ की इलाहाबाद की संधि, वह ब्रिटिश साम्राज्य के विस्तार में एक मील का पत्थर था। उसने वज़ीर नवाब को अपना मित्र बना लिया। मित्र ही नहीं, वह भविष्य में अवध कंपनी का सहायक बना रहा। अठारह सौ छप्पन तक कभी भी अवध ने कंपनी का विरोध नहीं किया। मराठों और अफगान के विरुद्ध वह एक बफर स्टेट के रूप में कार्य करता रहा। शाह आलम के अधिकारों का उपयोग कर कंपनी क्लाइव ने अपने शासन को औपचारिक स्वरूप प्रदान किया। इस प्रकार क्लाइव का दूसरा गवर्नर का कार्यकाल एक सफल कार्यकाल माना जा सकता है। क्लाइव, जिसने अपना जीवन एक क्लर्क के रूप में प्रारंभ किया था, उसने भारत में ब्रिटिश साम्राज्य को स्थापित करने में महत्वपूर्ण योगदान दिया।
इसी कारण मैकाले कहते हैं कि हमारे द्वीप ने जिन महान व्यक्तियों को जन्म दिया, उनमें क्लाइव भी एक महत्वपूर्ण व्यक्ति था।